नमस्कार मैं उनिशार आप देख रहे 24 India.news दिल्ली हाई कोट ने नेटवर्क मार्केटिंग से जुड़े हुए लोगों को दी है एक बड़ी सौगाथ चलिए जाल लेते हैं विस्तार से दिल्ली हाई कोट का बड़ा और रहम फैसला अब Amazon, Flipkart और Snapdeal जैसे कमपनियां डारेक्ट सेलिंग यानि सिधे ग्रहकों को समान बेचने वाली कमपनियों का समान बिना उनके मंजूरी के अपने प्लैटफॉर्म पर नहीं बेच सके लिए जी हाँ बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने दिल्ली हाई कोट ने ये कमर्स कमपनियों को ऐसा करने से रोग दिया है आपको बता दे कि ये बड़ा फैसला जस्टिस प्रतिभां एम सिंग ने अपने अंतिम निर्देश डारेक्ट सेलिंग करने वाले कमपनियों की आचिकाओं पर ये एहन फैसला सुनाया है अब ज़रा विस्तार से जान लेते हैं कि आखिरकार इतने बड़े फैसले के पीछे क्या मकसद हो सकता है दरसल इन कमपनियों ने आरोप लगाया था कि उनके ब्रांडों के उत्पादों को ई-कमर्स कमपनियां अपने फ्लैटफॉर्म पर सस्ति दरों पर बेच रही है देखनी को मिलता रहा है जिससे रहाकों को सस्ते दामों पर रुबहानुमित आएं हैं जिसके चार्ट गर्षक उन उतोगत जानकारी नहीं लेते थे और धोका खाते थे उन्हें असली और नकली उतोगतों के विश्ह में पता ही नहीं चलता था लेकिन अब ऐसा नहीं होगा क्योंकि सोट के फैसले के बाद काफी हद तक ग्रहकों की भी मुश्किले कम हुई है साथ ही अदालत ने ये भी सक्त निर्देश दिये है कि M.W. Auriflame Moody Care जैसी डारेक्ट सेलिंग कमपनी के उत्पादकों को बेचने के लिए E-commerce कमपनियों को डारेक्ट सेलिंग कमपनी से इजाज़त लेनी होगी बिना इन कमपनियों के इजाज़त के उनके प्रोड़क्ट को बेचना गयर कानूनी माना जाएगा अदालत ने अपने आदेश में कहा है कि जिस तरह से M.W. Auriflame Moody Care जैसी कमपनियों का नाम, लोगों और प्रोड़क्ट की तस्वीरों का गलत उपयोग किया जा रहा था वो सरा सर गलत था साथी एक्सपाइरी डेट वाली दवाई जी हाँ बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने एक्सपाइरी डेट वाली दवाईयों पर नए लेबल लगा कर धडलने से ग्रहांकों को कम गामों पर बेचा जा रहा था इससे ये स्पस्ट रूप से साबित होता है कि उप्रोगताओं को ब्रहमित किया जा रहा था और उनके स्वास्त के साथ एक गंदा मजाग किया जा रहा था हाई कोट के इस बड़े और एहन फैसले पर नेटवर्क मार्केटिंग से जुड़े लोगों को काफी हद तक रहात मिली है और साथ ही कोट के इस एतिहासिक फैसले पर नेटवर्क मार्केटिंग से जुड़े लोगों को काफी खुशी भी मिली है उनका कहना है कि कोट के इस फैसले से वैपार में पारदर्शिता आएगी और ग्राहकों को बिना मिलावट के मूल उत्पाद ही मिलेगा जिससे देश में आर्थिक सिर्ता और वैपार में बढ़ोतरी आएगी कैसरते हैं कि नेक्वर मारकेटिंग से जुड़े लोगों ने हाई कोट के इस फैसले का खुले दिल से स्वागत किया है वहीं इस पूरे मुद्धे पर खुद्रा कारोबारियों के संगठन कैट ने कहा है कि यदि इन वदलाओं को इमांदारी से निभाये जाए तो इस तरह के उत्पादकों के साथ छेड़ चाड़ और जाल साजी और कीमतों को प्रभावित करने वाले कदम तथा इकॉमर्स कम्पनियों द्वारा दी जाने वाली अतरिक छुट आदी इतिहास की चीज़े हो जाएंगी दोस्तों कोड का पैसला तो सराहनी है लेकिन हम ग्रहकों को सचेट करना चाहते हैं चंद पैसों की लालच और लुभामित ओफर से आप लोग प्रभावित ना हो अगर आप ऐसा करते हैं तो आप अपने अन्मूल स्वास्त के साथ खिलवार करते हैं याद रखिए जो चीज़े आसानी और कम दाम पर मिर जाती हैं वो कभी हमारे स्वास्त के लिए फाइदे मन नहीं हो सकती अगर आप किसी भी डारेक्ट सेलिंग कमपनी का उतपात खरीद रहे हैं तो उस कमपनी और उस कमपनी के उतपात के विशे में पूरी पूरी जानकारी ले ले तब जाके उसे खरीदे साथ हम e-commerce कंपनियों से भी गुजारिस करते हैं कि कोई भी direct selling कंपनी के product को अपने platform पर बेचने से पहले उन कंपनियों से इजाज़त जरूर ले ले और साथ ही सरकारी नियमों का पालन करते हुए ग्रहकों को समान बेचे याद रखे ग्रहकों की उमीदों के साथ खिलवार करना खुच को धोखा देना है आज के लिए बस इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे 24 India.news तब तक के लिए मुझे दीजे इजाज़त नमस्तौर